नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ साधना, Sadhna kitchen Bihari मेरा कुकिंग चैनल है। तो उस चैनल पे आप लोग नए होंगे दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा हर एक दिन का नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुँचे और आप लोग हमारा वीडियो देख पाएंगे दोस्तों। तो इसलिए चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो चलिए मैं चलती हूँ नई रेसिपी बनाने। ये है पका हुआ पपीता का मिठाई। इसे बहुत ज़्यादा टेस्टी मिठाई बनने वाला है दोस्तों। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा, एक एक पॉइंट को फॉलो कीजिएगा, एक एक आइडिया को फॉलो कीजिएगा। तो चलिए मैं चलती हूँ इस, इसको पहले छिलका उतारने। इसका छिलका बढ़िया से उतर जाना चाहिए। इसका मुट्ठी वाला पार्ट को कटिंग करके हटा देना है। अब इसमें से छिलका उतार लेना है। ये है मतलब घर का पपीता। अगर आप लोग मार्केट से पपीता लेंगे तो वो थोड़ा ज़्यादा कलरफुल मिलेगा, तो उससे भी बन सकता है। तो इसका छिलका उतार लेने के बाद में फिर अगला प्रोसेस पे बताऊंगी। इसको पानी से धुलाई करके मैं लाई हूँ। अब इसको दो भाग में पहले कटिंग करना है, फिर इसमें से एक एक भाग और कटिंग कर लेना है, जिससे इसका बीज और अंदर का जो भी पार्ट है बढ़िया से निकल जाए और एकदम फ्रेश हो जाना चाहिए। पपीता बढ़िया से फ्रेश हो जाएगा। उसके बाद इसको अब कद्दूकस कर लेना है। तो इसको बढ़िया से कद्दूकस कीजिएगा और एकदम से मतलब कद्दूकस करके स्मूथ हलवा की तरह हो जाएगा तैयार। तब इसको अगला प्रोसेस पे बने रहिएगा, एक एक पॉइंट को देखते रहिएगा। मैं इसको बढ़िया से आइडिया बताने जा रही हूँ दोस्तों। तो देखिए ये हो गया है तैयार। ये बहुत आसान तरीका से हो जाए हो जाता है। पका हुआ पपीता कद्दूकस करके तैयार हो गया है। अब कढ़ाई गरम करना है चूल्हा ऑन करके और इसको पपीता को डाल देना है। अब इस पपीता को डाल देने के बाद में इसको रुक रुक करके चलाना है। अगर पकते पकते इसमें थोड़ा सा मतलब थिकनेस दिखेगा तब हल्का सा पक जाएगा, एक से दो मिनट। दो मिनट पक जाने के बाद में इसे कवर लगा देना है, ऊपर से ढक्कन कवर करके और इसे मीडियम टू लो पर पकाना है तीन से चार मिनट। तीन से चार मिनट पक जाने के बाद में फिर अगला प्रोसेस बताऊंगी, वीडियो पे बने रहिएगा दोस्तों। अब इसको पकने देना है आराम से। फिर देखिए थोड़ा सा पक गया है, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है पक के, अपना अंदाज खुद मिलने लगेगा। तब इसको थोड़ा सा घुला मिला करके चला लेना है। थोड़ा पानी इसका और एक जब हो जाएगा, बढ़िया से एक जब हो जाना चाहिए, ज़्यादा पानी रहते हुए चीनी नहीं डालिएगा। अब इसमें 200 ग्राम चीनी मैं डाल रही हूँ। एक केजी का पपीता था, इसमें 200 ग्राम चीनी डाल रही हूँ, क्योंकि पपीता एक केजी का है, लेकिन पानी सूख करके इसका बढ़िया सा हो जाता है 300 ग्राम। 300 ग्राम से 400 ग्राम आराम से हो जाता है दो, दोस्तों, इसलिए 200 ग्राम चीनी काफ़ी है। अब इस चीनी को डाल देने के बाद में इसे पकाना है।
कुछ देर तक। और हल्का पक जाने के चीनी घुल मिल हो जाना चाहिए पकने के बाद। चीनी घुलने तक पकाना है, तब इधर एक बर्तन में छन्नी लगा लेना है और बड़ा स्पून से इस तरह से इसे छान लेना है बढ़िया से, जिससे एकदम स्मूथ पेस्ट की तरह आ जाए बर्तन में और एकदम से क्लीन पेस्ट हो जाए, बढ़िया सा ये मिठाई तैयार होने लायक। तो इस तरह से स्पून के मदद से इसको छान लेना है। वीडियो पे बने रहिएगा किस तरह से मैं छान रही हूँ और किस तरह से सारा हो गया तैयार। देखिए कितना बढ़िया अंदर एकदम बर्तन में हो गया है तैयार, एकदम स्मूथ पेस्ट की तरह हो जाता है दोस्तों इस छन्नी के मदद से। देखिए इस तरह से। तब इसको अब थोड़ा सा इसमें एक स्पून custard powder मिलाना है। अब इसमें custard powder मिलाने के बाद में वीडियो पे बने रहिएगा और फिर बनाते वक्त और इसमें सामग्री पड़ेंगे जिससे इसका बढ़िया सा स्वाद आएगा और बढ़िया सा फ्लेवर बनेगा। तो इसको कस्टर्ड के मिला करके बढ़िया से स्मूथ कर देना है। इसमें कोई गांठ गुठली पड़ने का कोई डर नहीं रहता है दोस्तों, ये बिल्कुल बढ़िया से घुल मिल करके हो जाता है तैयार। और देखिए कितना बढ़िया इसका लुक अभी से ही दिख रहा है। जब ये मिठाई बन जाएगा तब ये तो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है देखने से और बच्चे तो बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। अब इसको कढ़ाई में डाल के पकाना है। कढ़ाई गरम ना कीजिएगा, पहले इसको कढ़ाई में डाल लीजिएगा तब चूल्हा ऑन कीजिएगा। फिर इसमें थोड़ा सा फूड कलर डालना है। फूड कलर से इसका कलर और ज़बरदस्त बनेगा और बढ़िया सा लुक आएगा, इसलिए हल्का सा फूड कलर मैं डाल रही हूँ। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं होगा फूड कलर तो नहीं भी डाल सकते हैं, बिना फूड कलर के भी ये बनेगा और ज़्यादा हेल्दी होगा। थोड़ा सा इसका लुक फीका रहेगा, बस इतने का अंतर रहेगा। अगर होगा फूड कलर तो डाल सकते हैं, कोई हानिकारक नहीं है। फ्रूट मतलब जलेबी ये सब केक में जो पड़ता है वो वाला फूड कलर है दोस्तों। तो देखिए इस तरह से इसे ढक्कन कवर कर करके बीच में और पकाना है। फिर इसमें कुछ देर पक जाने के बाद में वनीला फ्लेवर का था कस्टर्ड, तो वनीला फ्लेवर थोड़ा सा वनीला एसेंस डालना है हल्का सा। फिर उसके बाद थोड़ा और ड्राई हो गया, तीन से चार मिनट फिर ड्राई हो गया है, तब इसमें घी डाल देना है। कुल टोटल इसे घोल तैयार करने के बाद सात से आठ मिनट पकाना होता है। अब इस घी से इसमें शाइनिंग आ जाएगा और कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। और लास्ट में इसे बढ़िया से ड्राई बनाना है जिससे एकदम बढ़िया लुक आए और, और कटिंग करने में भी आसान हो जाए, इसलिए बढ़िया मिठाई बनना चाहिए, इसलिए इसको बढ़िया से ड्राई सुखाना रहता है। अब उस तरह से हो गया है तैयार। अब इधर कंटेनर तैयार कर लेना है। इसमें रिफाइन ऑयल मैं ग्रीस कर रही हूँ, घी ग्रीस ना कीजिएगा, ठंडा होने के बाद में निकलेगा नहीं, इसलिए तेल ही ग्रीस कीजिएगा, सरसों का तेल नहीं, रिफाइन।
अब थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लगा देना है पेंदी में और तब इस पेस्ट को डाल देना है। अब इसको सारा एक साथ रख देने के बाद में हाथ से हल्का सा घी लगा के या तेल लगा के फैलाना है। धीरे धीरे इसे फैलाना है, बढ़िया से सेट हो जाएगा तो आसानी से निकल आएगा बाहर कुछ देर बाद। अब इसको छोड़ देना है पाँच मिनट तक। चाहे तो फ्रिज में रख दीजिए और नहीं तो पंखा के हवा के पास रख दीजिए। चार से पाँच मिनट में बहुत आसानी से सेट हो जाता है। देखिए इस तरह से इसको बराबर होना चाहिए। बहुत बढ़िया हो गया है दोस्तों। अब इसको रख देना है आराम से पाँच मिनट के लिए फ्रिज में। पाँच मिनट हो जाने के बाद में फिर अगला प्रोसेस पे बने रहिए। इसको कैसे मैं निकालूंगी, कैसे कटिंग करूंगी और कितना टेस्टी बना है वो सब वीडियो पे आपको मिलेगा। देखने के लिए वीडियो पे बने रहिए। पाँच मिनट हो गया है दोस्तों, फ्रिज से बाहर मैं अभी लाई हूँ। अब इसको कटिंग करके मैं निकाल रही हूँ। एक प्लेट ऊपर से लगा के पलट देना है, फिर हाथ से थपथपा दीजिएगा जिससे आसानी से निकल जाए बाहर। देखिए कितना बढ़िया इसका लुक लग रहा है, एकदम जेली मानकर बच्चे तो इतना ज़्यादा खाएंगे कि मत पूछिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है दोस्तों। और पपीता में ऐसे भी कैल्शियम का मात्रा ज़्यादा रहता है, तो पपीता बहुत फ़ायदेमंद है। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप लोग, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है दोस्तों। इसको अब अपना हिसाब से कटिंग कीजिए, जैसा आपको लुक देना हो। लंबा पीसेज बनाना है वो भी बन सकता है, छोटा चकोर पीसेज बनाना है वो भी बन सकता है, और ट्रायंगल शेप में बनाना है तो वो भी बन सकता है। तो देखिए कितना लचीला हुआ है, लेकिन इसका पीस बहुत आराम से अलग हो जाएगा। देखिए मैं निकाल के दिखा रही हूँ कितना बढ़िया इसका पीस लग रहा है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है दोस्तों, एकदम लचीला है जेली की तरह, और टेस्टी बहुत ज़्यादा होता है। कस्टर्ड भी इसमें है, इसलिए बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता है आप लोग को। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नरम, देखिए कितना बढ़िया इसका लुक दिख रहा है दोस्तों। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पर एक लाइक कीजिएगा, एक कमेंट कीजिएगा ज़रूर। इसको मैं खा के दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है दोस्तों, देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। वाओ, बहुत ज़्यादा टेस्टी है दोस्तों, बच्चे तो छोड़ेंगे नहीं। तो ट्राई कीजिएगा, इंस्टाग्राम फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा। फिर मिलेंगे।